नवस्कार दोस्तों कैसे आप सभी आसा करता हूं कि आप सभी सवस्त हूंगे दोस्तों आज एक बार फिर से एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है और आज इस वीडियो में हमu डीजे स्टर्ण के बारें बात करेंगे किडिनी ट्रांस्परांट के बाद डीजे स्टेंट क्यों डाला जाता है डीजे स्टेंट क्या है और जब इसको निकाला जाता है तो उस टाइंपर दर्द होता है या नहीं होता और हमें कितने दिनों बाद सरजरी के डीजे स्टेंट निकलवा लेना चाहिए इसके बारे में आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दोस्तों DJ स्टंट के उपर हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं इसके उपर मैंने जो अपना experience था वो आप लोगों इस साथ share किया था लेकिन फिर भी न बहुत से लोगों के comment साथते हैं DJ स्टंट को लेकर के कि वे DJ स्टंट क्यों डाला जाता है और जब इसको निकाला जाता है तो उस टाइम पर दर्द होता है या नहीं होता और हमें सरजरी के कितने दिनों बाद ये स्टंट निकलवाना चाहिए तो इस से related जो भी confusion है आप लोगों के तो आज में दूर करने की कौर्सिस करूँगा पहले हम इस पर बात कर चुके है तो इस वीडियो को जादा हम लंबा नहीं बनाएंगे बिलकुल सोड में सिंपल तरीके से आपको बताने की कोशिज करूँगा, समझाने की कोशिज करूँगा कि DJ स्टेंट क्या है और ये डालना जरूरी है या नहीं है और इसको हमें कितने दिनों बाद निकलवा लेना चाहिए अगर हम नहीं निकलवाते हैं तो फिर हमें कौन-कौन से साइड इफेक्ट हो सकते हैं दोस्तों जो डीजे स्टेंट है वह एक ट्यूब की तरह से बना हुआ एक प्लास्टिक मिटीरियल है जिसके दोनों असीले जे अकार में मुड़े हुए होते हैं तो इसको डूप्टर जे-जे-इस्टेंट के नाम से भी बोलते हैं तो दोस्तों अगर हम बात करें कि किडिनी ट्रांस्प्लान्ट के बाद इये डालना क्यों जरूरी है तो इसके लिए जैसे कि जब हमारी सरजरी होती है तो उसके बाद में जो हमारा यूरेथरा होता है या फिर ये कहें कि किड़नी से बलेडर तक जो यूरीन को लेकर के आने वाली जो ट्यूब होती है वो आपस में चिप के ना एक तो कारण ये होता है डालने का दूसरा कारण होता है कि जो ब यूरिन का रिशाव ना हो इसलिए ये जो टाला जाता है 95% परसेंट चो फैक्शंहें नहीं डालते हैं, ट्रांसप्लांट उसको डिजस्टंट नहीं डाला था लेकिन उसके बाद करीवन सब्सक्राइब या पेशेंट की अच्छे कि ग्रैसकिशन कैसी है उनका जो यूरेत्र है उसकी कंडिशन कैसी है उसके इसाब से डिजेश्टन्ट डालते हैं और दोस्तों जिस भाई का मैं जिकर कर रहा हूं कि मेरे से 6 मेने बाद जिसका ट्रांस्प्लांट हुआ था उनके डिजेश्टन्ट डाला था तो उनकी जो डिश्चार्ज समरी थी उसके अंदर डोक्टर ने एड कर रखा था कि आपको डिजेश्टन्ट डाला है और 21 दिन बाद ये रिमू किया जाएगा आपको आ करके इसको रिमू करवाना है तो उन्होंने अपनी डिश्चार्ज समरी को पढ़ा ही नहीं और डोक्टर साहद उनने बताना बोल गए या पिर डोक्टर ने बताया था तो उनके माइंड में वो बाते आई ही नहीं और करीबन डेड साल तक वो जो स्टंट था किडिनी के अंदर एजटीज पढ़ा रहा उसके बाद में उनको यूरीन के अंदर इंफेक्शन हो गया यूरीन करते टाइम उनको पेन होता था यूरी प्रेक्टे दिख रहा था तो डोक्टर ने का कि आपके दावीं तक श्टंट निकाला नहीं गया है आपने श्टंट क्यों नहीं निकल गया है तो उसके बाद में एक छोटी सी सरजरी के दौरा उसका जो इस टंट निकाला गया तो थोड़ा सा पेनफूल प्रोसेस यह रह वैसे लोकल अनिस्थिया के दौरा भी जो श्टंट निकाल देते हैं डोक्टर लेकिन उनका जो श्टंट निकालने में तो ड़़ा सा टाइम लगा वैसे तो नॉर्मल 15-20 सेकिंड का टाइम ही लगता है श्टंट निकालने में लेकिन उनको करीबन आदा गंटे के आसपास उनको टाइम लगा क्योंकि जो स्टंट था वो यूरेथ्रा के साथ थोड़ा सा चिपक गया था तो उसको निकालने में थोड़ी परेशानी हुई थोड़ा सा पेनफुल प्रोसेस यह रहा और निकालने के बाद करीबन दस दिन तक उनको ना बलड भी आया और यूरीन करत को तरहने का शिरब मेरा अपकि मकसद ऐस estruct怪 कि जाता तो तुअ टैम पर आपको िन सम्री बना करके डोक्रद जिसके अंदर आपके ट्रांसपरांट से सब कुछ उसके अंदर र्यृट होता है कोन सी मेडिसन चल रही अभी आपका कितना है आपकी सर्जरी का जो लेवल अपया था और किस टाइप की सर्जरी है और किड़नी फंक्षण अच्छे से कर रहा है या नहीं कर रहा है ग्रात ला भुष दिजर डला है नहीं डला हिए-ब法 अपने आप खुद जाकर के डोक्टर से इसके बारे में बोलें कि आज मेरे को मेरा जो है इस्टेंट निकलवाना है मेरे को और अपना टाइम पर इसके अंदर देरी करते हैं या फिर आप भूल जाते हैं तो हो सकता है कि आपका जो श्टेट है ना वह आपके यूरेथरा के साथ सी पढ़ जाई तो एक बहुत बढ़ी सरजरी से आपको गुजरना पड़ सकते हैं तो जो भी आपको डोक्टर बोलते हैं जो भी आपकी स्लीप के अंदर एड एड इस्चार्ज समरी के अंदर एड हैं उसको एक बर रीड करके अपना टाइम रहते प्रोपर तरीके से अपना जो एस्टेंट आप जुरूर निकलवाएगी तो दोस्तों वीडियो से संबंदित डीजे स्टेंट से संबंदित अगर आपके कोई भी सुवाल या सुजवाब है जो आप हमारे साथ सेयर करना चाहते हैं तो कोमेंट्स जरूर करें और जल्द ही एक नए टोपिक के साथ एक नए एक्सपिरिंस लेकर कि आप लोग उसे ना दुबारा मुलाकात होगी तो